हेलो एवरिवन कैसे हो आप लोग आप सभी का आज के वीडियो में बहुत-बहुत स्वागत है तो आज यहां पर हम लोग 12th class biology का जो पहला वाला chapter है reproduction in the lower and higher plant उसका जो complete exercise है वो हम लोग ले के आ गए हैं और guys यहां पर I am not making lot of video on biology तो आप यहां पर अभी हमने biology का भी जो बहुत सारे जो वीडियो है वो बनाने का में start किया है तो आई होप आप हम लोग हमें support करोगे और प्लीज आप हमारे चैनल को subscribe कर लो ताकि आपको ऐसे बहुत सारे जो knowledge वाले वीडियो है और इसके बाद भी अगर आप study further करते हो तो आपको बहुत सारे जो वीडियो है आपको यहां पर मिल जाएंगे तो यहां पर जो सबसे पहला question आप देख रहे हो वह है आपका multiple choice question जिसको आपको mcq बोला जाता है और ऐसे सब जो question होते हैं आपको हर जगा मिल जाएंगे अगर आप 12th board में देखोगे तो 12th board में भी आपको mcq question आते हैं साथ में अगर आप need और जई की preparation कर रहो या फिर mhct की preparation कर रहो तो उसके अंदर भी आपको ऐसे सब question है mcq type के question ही आपको देखने के लिए मिलते हैं तो mcq question आप ऐसा देखके बिलकुल मत लीजिएगा बिलकुल lightly आपको नहीं लेना है कि ऐसे सब जो question होते हैं आपको simply एक आपको answer ढूलना होता है चार के अंदर तो यह सबसे most difficult होता है क्योंकि इसके लिए आपको पूरा जो chapter है वो thoroughly आपको read करना पड़ता है आपको understand करना पड़ता है तब ऐसी चीजों को आप जो answer है वो आप दे सकते हो ओके तो यहां पर आप देख सकते हैं कि जो हमारा सबसे पहला question है कि इंसेक pollinated flower usually possesses the dry pollen with the smooth surface ओके second है आपका इंद ओईबुल मियोसिस ओकर इंदो मेगा स्पोर्स मदर से थर्ड है आपका दो प्लोडी लेवल इस नौट दे सेम इन दे सेकेंटरी नुक्लियस एंद दो एंडोस्पर्म और वीच आप फॉलेंग टाइप रिक्वायर्ट पॉलिनेटर बट रिजल्ट इस जेनेट जेनेटिकली सिमिलर तू तू दू उसका जो एंसर है वो है आपका पॉलर नुक्लियस एंद मेल गैमेट्स सेवन्त का एंसर है आपका पॉलर ग्रेंट उसके बाद यहां पर अगर आप देखोगे तो हम लोग सेकेंड क्वेशन की तरफ मूव करते हैं जो आपको वेरी सॉर्ट एंसर टाइप क्वेशन दिया तो यहां पर जो एंसर है वो है स्टीगमा सेकेंड क्वेशन है कि हाव मेनी हैपलोईट सेल्स अर प्रेजेंट इन दो मैच्वर एंब्रोई सेक तो कितने होते हैं है अपके आठ ओके थर्ड आपका क्वेशन पुचा है कि इवें तुरू इच पॉलेंड ग्रेंड हैस दर एकریघ दोनों मेंसे कुई भी अगर गामेट्स जाता है किसी के साथ मेट करता है और यहां पे फर्टिलाइज होता है तो या तो वो मेल के X से होगा या फिर Y से होगा अगर वो X से होगा तो फिमेल होगी अगर Y से होगा तो मेल होगी तो यही दो पॉसिबलीटी होती है आपके फर्टिलाइजेशन के ठीक है उसके बाद therefore if there are the 20 ovils in the successful fertilization okay उसके बाद define the mega sporengesis तो इसको हम लोग कैसे define करेंगे कि जो mega sporengesis होता है वो ओविल्स का flowering plant है उके इसके अंदर आपको myototic division देखने के लिए मिलता है mother cell के अंदर और give formation of the four haploid mega spore out of which the typically only one survive and develop into the mature embryosic okay what is the hydrophily तो hydrophily क्या होता है कि एक तरह का mode of pollination जिसमें transfer of pollen grain from the male reproductive organ to the female reproductive organ उसके बाद यहां पर आपका जो sixth वाला question है जिसमें आपको पूचाए कि name the layer which supply the new nourishment to the development of pollen grain तो यह कौन सा है आपका tap term layer होता है जो आप पूरे body को क्या करता है नरिश्मेंट supply करता है उसके बाद यहां पर seven question देखें डिफाइंड द पार्थनुप scrappy तो यह बहुत ही simple है development and the growth of fruit with the fertilization of formation of seed okay eight वाला question है कि are pollination and the fertilization necessary in the apomix okay तो इसके अंदर apomix के अंदर बिल्कुल भी fertilization और pollination बिल्कुल require नहीं है उसके बाद name the part of the pistil which develop into the fruit and the seed okay क्या है वो कौन सा पार्ट है आपका ovary of the pistil develop into the fruit okay टेंथ वाला question आपको क्या पुछा है कि which is the function of the philly form apparatus the philly form apparatus का सबसे spellized structure point क्या होता है कि वो female gametophyte okay is flowering plant it is the finger like projection formed by the plasma membrane and the cell wall okay उसके बाद यहां पर अगर आप next question की तरह move करते हो जो है आपका short answer question तो ऐसे सब जो question होते हैं या तो आपको 2 marks के लिए आते हैं या फिर 3 marks के लिए आते हैं तो यह आपको question के उपर depend करता है कि question का answer कितना बड़ा हो सकता है जैसे अगर आप पहला question देखते हो तो यह आपको mostly 2 marks के लिए आ सकता है लेकिन अगर वहीं आप second question के उपर jump करते हो तो यह आपको 2 से 3 marks के लिए पूछा जा सकता है जैसे यहां पर आपको सबसे पहला question क्या पुछा है कि how the poly embryonic can be commercially exploited तो जो पॉली embryonic है वो commercially किस तरह से exploit हो रहा है इसके बारे में आपको यहां पर पूरा एक जो brief होता है वो आपको देना है उसके बाद second है यहां पर pollination and the seed formation are very crucial for the fruit formation justify the answer आपको पता है कि जो आपका pollination है या फिर seed formation है वो बहुत ज्यादा crucial होता है किसी भी food, fruit formation के लिए आप अगर अपने surrounding के देखोगे तो आप जिस भी पेड़ को देखो जहां पर fruit लगते हैं वो उस fruit को सबसे बहले pollinate होने के लिए वहां आप देखोगे कि ऐपको birds दिखने के लिए मिलते हैं बहुत सारे insects आपको देखने के मिलते हैं तो वो क्या करते हैं एक तरह से जो pollinator का काम करते है और pollinator का काम यही होता है कि वो pollens को एक याने male pollinator और female pollens grain होते हैं वो एक दुसरे से क्या करते हैं एक transfer करते हैं जो insect होते हैं या फिर जो आपके birds होते हैं उसी के कारण क्या होता है जो fruit formation होता है वो आपको देखने के लिए मिलता है उसके बाद third question देखिए कि incompatibility in the natural barrier in the fusion of gamets how will you explain this statement तो आप किस तरीके से जो आपका natural barrier in the fusion of gamets में जो incompatibility है उसको आप किस तरीके से describe कर सकते हो यहाँ पर आपको describe करना है उसके बाद अगर हम fourth वाला question देखें describe the three device by which cross pollination is encouraged in the angiosperm by avoiding the self-pollination तो आपको ऐसे तीन devices के बारे में बताना है जो cross pollination को encourage करते हैं angiosperm में और जो avoid करते हैं self-pollination को तो यहाँ पर आप देखो कि यहाँ पर आपको diacomy दिया है उसके बाद हर को गया मिदिया है और self incompletibility यह तीन आपको यहाँ पर दी गई है और यह तीन devices ही बहुत main जो एक role play करती है जो self-pollination होता है इसको avoid करने के लिए उसके बाद हम लोग next move करते हैं जो आपका long answer question है और ऐसे question जो वो होते हैं आपको four marks के लिए तो आप इस चीज के उपर ज़्यादा focus के लिए कि जो four marks वाल equation होते हैं वो आपको step by step कैसे marks धिलाते हैं सबसे पहले तो four marks वाले में सबसे पहले आपका important होता है कि आप एक थोटा सा जो diagram होता है वो आप prepare करें कि क्यो diagram अगर आप prepare करते हो तो आपको एक marks उस diagram का ऐसे ही मिल जाता है अगर आपने diagram प्रिपेर कर लिया अभी आप उसके basic पर जाओ कि describe the process of double fertilization तो आप उसके definition को लिखो कि actually में आपका double fertilization क्या है उसके बाद यहाँ पर अलग-अलग process होते हैं तो मैं यह नहीं कहता कि आप entire process को लिखो आप क्या करो आप ऐसे- like the wind, water, insect, or animal तो यह आप point लिख सकते हो उसके बाद यहाँ पर pollen tube growth अगर आप तो यह point अच्छा नहीं लगता है तो entry into the embroise sect याने जो भी pollen grain है वो क्या करते हैं entry करते हैं आपके embroise sect के अंदर उसके बाद वो small opening of the ovils होता है जो आपका embroise होता है जो आपका उसका polar nucleus होता है उसके अंदर वो enter करते हैं उसके बाद उसके अंदर fertilization होता है यह आप लिख सकते हो और वो double fertilization को आप बता सकते हो जिसमें formation of gigot आपको देखने के लिए मिलता है और उसके अंदर development of embroise आपको यह दो process आपको देखने के लिए मिलता है उसके बाद आप endospom formation बता सकते हो य diagram के साथ आपको कम से कम चार या पाच font आपको लिखने हैं कोई भी process के तो इस तरीके से आपको जो चार mark से वह आसानी से आपको मिल जाएंगे उसी तरीके से यहां पर एक और second question पूछा है जिसके अंदर आपको सबसे पहले तो आपको development of male gametophytes के कैसे यहां पर जो आपको छे स्टेप दिख रहे हैं वो छे के छे यहां पर जो स्टेप से आपको बनाने होते हैं अगर आपने छे स्टेप प्रिपेर कर लिए तो आप क्या करो मैं यह नहीं कहता कि आप यहां पर यह पूरा आप रीट कर ल theoretically present किया गया है और science actually में यही समझाता है कि अगर आपको practically अगर knowledge होता है तो उस practically knowledge को आप theoretical में आसानी से convert कर सकते हो तो यहां पर भी वही चीज़ें जो आपको diagram के अंदर दिया है वही सारी चीज़ें आपको उसके अंदर लिखनी है जैसे इसके अंदर आपको देखनी के लिए मिलती है हर एक step के अंदर क्या क्या formation हो रहा है वही सारी चीज़ें आपको यहां पर लिखनी है जैसे pollen wall development हो गया pollen grain maturation हो गया dehydration and dispersal हो गया pollen release हो गया यह जो चार पॉइंट है आपको यह सारी जो पॉइंट होते हैं वह आपको लिखने होते हैं और इनके बारे में ही describe करना होता है उसके बाद यहां पर अगर आप थोड़ वाला question देखते हो जिसमें आपको पूछाए कि explain the development of dicote embryo अगर आप यहां प answer है आप बना सकते हो बिल्कुल आप लिख सकते हो इसके इंदर बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आईगी simply अगर आप देखो तो पहले step में आपका fertilization हो रहा है उसके बाद नेक्स टेप जाओगे तो division of digode यहां पर आप देखो कि दो digode का क्या हो रहा है यहां पर आप देख ल यहां पर formation के लिए दिख रहे उसके बाद आपका maturation of amroi क्या होते है वह पूरी तरह से mature होने लिए यह पूरा आपका maturation of emroi है और उसके बाद यहां पर seat formation यहां पर देख सकते हूं कि कि सब्सक्राइब कर यहां हो कि बिलता है तो इस तरीके से आपको diagram के वाई जी आपक कि हाँ जो भी स्टूडेंट ने यह जो एंसर लिखा है बिल्कुल यह डाइग्राम के उपर ही बनाया है और टाइग्राम आपको प्रिपेर करना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है उसके बाद यहां पर आप देखो कि ड्रॉ और लेबल डाइग्राम ऑफ एलेस ऑ अलग-अलग जो इसके यह जो अलग-अलग component के जो नाम है वह हमने लिखे है और वही चीज़े हमने explain कि है जो हमने लिखा है जो आपको यहां पर डाइग्राम के अंदर दिख रहा है चाहिए चलाजा हो गया एंटी पैडल्स हो गया सेगंडरी नुक्लियस हो गया एंब्र दिख लेग्राम की है और यह सारी चीज़े ही हमने यहां पर उदार दिये लिख जो इसमें कोई चीज़ कोई चीज हम नहीं की है पस आपको वही चीज़ करना है कि अगर आप एक बार भी रीट कर लेते हों कि अंदर एक का रोल है को के सीनरजित का क्या रोल है central cell का क्या रोल है antipodal cells का क्या रोल है तो आप असानी से जो answer है वो आप फॉर्म कर सकते हो उसके बाद फिल्ट ऑफ एम्रोय से component after fertilization वो किस तरही के से काम करती है वो एक बार आप read कर लो उससाब से जो आपका answer है वो आप prepare कर लो उसके बाद यहां पर filling the blanks यहां पर आपको एक flower दिया है यह mostly viscous का flower मुझे लग रहा है और इस flower के उपर ही आपको answer है वो आपको लिखना है तो यहां पर मैं क्या करता हूं यहां पर number दे देता हूं यह आपका one number हो गया यह आपका two number हो गया यह आपका three ओके यह आपका four यह आपका five यह आपका six यह आपका seven हो गया यह आपका eight हो गया यह आपका nine हो गया और यह आपका ten हो गया ओके तो इस तरीके से उसको आपको लेवल करना है, वो भी हमने करके दिया है, अपने इसाब से भी आप लेवल कर सकते हो, लेकिन ये आपका लेवल भी same ही आएगा, इसके अंदर कोई differences आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा, उसके बाद यहाँ पर match the column, यहाँ पर आपको एक structure before the seed formation दिया है, और structure after the seed formation, यहाँ पर आपको option दिये है, A, B, C, D, और आपको यहाँ से जो answer है, वो आपको match करना है, तो जो आपका option number C है, A का आपका 4 आएगा, ठीके, यहाँ पर मैं match the following कर देता हूँ, A का 4 आएगा, B का आपका first वाला आएगा, ठीके, C का आपका fifth वाला आएगा, और आपको चार option दिये है, और चार option मैंसे आपको एक जो option है, उसको आपको correct करना है, उसके बाद यहाँ पर आपको project दिया है, project में आप देखोगे कि natural vegetation of propagation by the leaf only in the different vascular plant, तो यहाँ पर आपको जो natural vegetation है, vegetative propagation है, leaf के अंदर, वो किस तरीके से होती है, vascular plant के अंदर, उसका आपको एक क्या करना है, project बनाना है, यहाँ पर हमने बहुत अच्छे से project prepare किया है, और आपको यहाँ पर हमने provide किया है, कभी भी अगर आप project prepare करती हो, तो सबसे पहले तो आप उसका title लिखो, उसके बारे में एक छोटा सा abstract लिखो, वो abstract के अंदर आप पूरे हर एक point को cover करते हो, उसके बाद क्या करो, हर एक point को आप क्या करो, डिस्कराइब करो, जैसे आपका जो introduction है, visitative propagation को लेके, वो क्या है, इसके बाद research and selection of vascular plant आपने क्यों लिया यह, उसके बाद collection and observation, आपने उसके अंदर क्या observe किया, experimental setup आपका क्या था, documentation आपने क्या क्या किया, उसके बाद data analysis आ लिखे कि आपको इससे क्या find हुआ, उसके बाद आप overall जो भी आपको प्रोजेक्ट का आपको conclusion यहां पर लिखना है, तो इस तरीके से यहां पर यह जो पूरा एक exercise है, यहां पर पहला वाला 12th class का biology का, वो यहां पर खतम होता है, और अगर आपको फिर भी अगर कोई doubt होग तो guys, thank you so much आप सभी का वीडियो देखने के लिए, और please आप से यही request रहेगा कि आप लोग हमें support करो, और हमारे चैनल को subscribe कर दो, आपको बहुत सारे इसके उपर जो 12th class है, अगर आप science आगे continue करते हो, तो उसके उपर बहुत सारे जो वीडियो से आपको यहां पर मिल तो thank you so much आप सभी का वीडियो देखने के लिए मिलते हैं आप लोग next topic में